सर एक ऐसा बॉन्ड जिसमें the number of coupons oblique regular interest payment is zero. तो इसका अरेंजमेंट कैसा होगा ध्यान देना, ये जीरो है, ये 20 साल है, यहां 1 लाख रुपया देगा कंपनी जो आज कंपनी को 50,000 रुपया देगा। कंपनी क्या बोलता है, आने वाला 20 साल हम पूरा एक्सपेंशन फेज में रहेंगे, मेरे पास में रेगुलर इंटरेस्ट देने के लिए पैसा नहीं है। चीज समझो, तो क्या होता है इस टाइप के बॉन्ड में रेगुलर इंटरेस्ट नहीं होता, लेकिन क्या ये फायदेमंद है कि नहीं है? फायदेमंद है, क्योंकि मेरे को क्या मिल रहा है, एक्स्ट्रा 50,000, बट क्या वो रेगुलर मिल रहा है कि एक बार में मिल रहा है? एक बार में। इसीलिए इसको हम लोग Zero Coupon Bond भी बोलते हैं या फिर डीप डिस्काउंट बॉन्ड्स भी बोलते हैं।